नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK by Sunil sir में। दोस्तों आज आप सभी के लिए फिर से शानदार यहाँ पर जीके और जनरल साइंस के क्वेश्चन लेकर उपस्थित हुआ हूँ। दोस्तों अगर आप army GD, technical, clerk, tradesman, SSC GD, railway group D, Rajasthan police SI या फिर अन्य ऐसी एग्जाम जहाँ पर जीके और जनरल साइंस के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इंडिया जीके, वर्ल्ड जीके और जनरल साइंस के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन सभी विद्यार्थियों के लिए क्वेश्चन वरदान साबित होंगे। दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि जब भी वीडियो डाला जाए आपके पास पहुंच जाए। हालांकि अपना प्रतिदिन वीडियो आता है, आप निश्चित रहें और तैयारी करते रहें, आपकी वर्दी का सपना निश्चित रूप से साकार होगा। तो चलो दोस्तों देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज की हमारी क्लास का पहला क्वेश्चन। जैसा कि दोस्तों आप सभी के सामने आज का पहला क्वेश्चन है, इनमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? दोस्तों वैदिक काल के संबंध में एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि इनमें से कौन सा है जो वैदिक काल के लोगों को इनमें से कौन सी फसल का पता नहीं था। तो दोस्तों वैदिक काल के लोगों को तंबाकू की फसल का पता नहीं था, बाकी जौ, गेहूं और चावल का ये लोग उपयोग करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हड़प्पाकालीन स्थल किस नदी के किनारे स्थित है? दोस्तों सिंधु नदी घाटी सभ्यता का एक महत्वपूर्ण स्थल हड़प्पाकालीन सभ्यता या हड़प्पाकालीन स्थल जो है ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण, और यहां से एग्जाम में दोस्तों शत प्रतिशत क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं। तो कौन सी नदी के किनारे स्थित है? तो याद रखना ये सतलुज नदी के किनारे स्थित है। ये वही सतलुज नदी है जो भारत से होकर पाकिस्तान की तरफ जाती है, इसी नदी के किनारे स्थित है हड़प्पाकालीन स्थल जो है ये सतलज। और यहां पर थोड़ा सा मिस्टेक हुआ दोस्तों क्वेश्चन में, हड़प्पाकालीन स्थल रोपड़ यहां पर क्वेश्चन में आएगा, ये एक नाम आएगा, यहां पर थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है। रोपड़ है वो किस नदी के किनारे स्थित है? दोस्तों रोपड़ भारत के पंजाब में है। रोपड़ भारत के कहाँ है? पंजाब में है और ये सतलुज नदी के किनारे स्थित है। तो इसे आपको भूलना नहीं है, बिल्कुल याद ही रखना है। थोड़ा सा माफी चाहूंगा, यहां पर मिस्टेक हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? दोस्तों आपको पता है चार वेद होते हैं, चारों वेदों के नाम यहां पर दिए गए हैं। इनमें से कौन सा वेद है जो सबसे पुराना होता है? तो दोस्तों ऋग्वेद जो है वो सभी वेदों में सबसे पुराना और सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण वेद आपसे पूछा जाए तो भी दोस्तों आपको कौन सा बताना है? ऋग्वेद के बारे में ही बताना है, क्योंकि ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है और सबसे पुराना है, सबसे प्राचीन है। अगला क्वेश्चन, भूदान आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? भूदान आंदोलन दोस्तों जब ये आंदोलन चल रहा था उस समय यह है विनोबा भावे जो है वो महात्मा गांधी के साथ साथ संपूर्ण भारत की यात्राएं कर रहे थे और उन्होंने क्या किया था, ऐसे लोग जिनके पास भूमि नहीं है तो दूसरे लोगों से इन लोगों ने आह्वान किया कि जिनके पास भूमि नहीं है उनको भूमि उपलब्ध करवाई जाए। और भारत में बहुत से लोगों ने उन भूमिहीन लोगों को भूमियां उपलब्ध कराई। एक ऐसा आंदोलन चलाया था विनोबा भावे ने, जिसको अपन कहते हैं भूदान आंदोलन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, भारत का राष्ट्रीय पंचांग किस संवत पर आधारित है? तो दोस्तों भारत का राष्ट्रीय पंचांग है वो शक संवत पर आधारित है। दोस्तों अगर आप इसी प्रकार के और भी क्वेश्चन पढ़ना चाहते हैं और आर्मी जीडी टेक्निकल क्लर्क में पूछे गए पुराने पेपर पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरी प्लेलिस्ट से पढ़ सकते हैं। आर्मी जीडी मॉडल पेपर के नाम से मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, आप वहां से पढ़ सकते हैं। वहां पर भी आपको बहुत ही शानदार शानदार क्वेश्चन मिलेंगे। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कितनी बार बने गए थे? ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि गांधी जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कितनी बार बने थे, तो वो एक बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों और शत प्रतिशत ये एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, क्योंकि गांधी जी से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वर्ष 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड कहां पर हुआ था? दोस्तों 13 अप्रैल 1919 को पंजाब के अमृतसर में, पंजाब के अमृतसर में एक बाग था जिसका नाम था जलियांवाला बाग। वहां पर लोग सामूहिक रूप से क्या कर रहे थे, सभा कर रहे थे और जनरल डायर ने उन पर गोलियां चलाई और वो एक प्रसिद्ध हत्याकांड के रूप में जाना जाने लगा। तो वो था 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर में जलियांवाला बाग हत्याकांड। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी जी की मृत्यु पर किसने कहा कि हमारे जीवन से प्रकाश चला गया? इनमें से कौन व्यक्ति है जिन्होंने कहा, कब? जब 30 जनवरी को उनकी मृत्यु हो गई थी गांधी जी की, तो उसके बाद में किसने कहा कि हमारे जीवन से प्रकाश चला गया है? तो वो थे भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू। इन्होंने कहा कि गांधी जी की मृत्यु के बाद कि हमारे जीवन से क्या चला गया है, प्रकाश चला गया। महत्वपूर्ण कोटेशन है, याद रखें दोस्तों, बहुत ही शानदार है। देखते हैं अगला क्वेश्चन, पोस्ट ऑफिस के लेखक कौन है? पोस्ट ऑफिस दोस्तों एक पुस्तक है और यह पुस्तक निम्न में से किनके द्वारा लिखी गई? तो यह पुस्तक रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखी गई है। ये वही रविंद्रनाथ टैगोर हैं दोस्तों जिन्होंने गीतांजलि नामक एक प्रसिद्ध पुस्तक भी लिखी थी और उनकी एक पुस्तक पोस्ट ऑफिस के नाम से भी प्रकाशित हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया था। रेगुलेटिंग एक्ट निम्न में से कब पारित किया गया था? दोस्तों 1773 ईस्वी को रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया था। बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। दोस्तों ये क्वेश्चन पढ़ाने का तरीका आपको कैसा लगा मुझे आप कमेंट बॉक्स में रिप्लाई जरूर करेंगे। साथ ही आप वीडियो को लाइक करेंगे, अपने दोस्तों को शेयर करेंगे और जो दोस्त पहली बार आ रहे हैं प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। देखते हैं अगला क्वेश्चन, नीति निर्देशक सिद्धांत है। क्या नीति निर्देशक तत्वों को वाद योग्य है? क्या वो वाद योग्य नहीं है? क्या मौलिक अधिकार है या इनमें से कोई नहीं है? तो दोस्तों याद रखना आपको नीति निर्देशक तत्व है वो वाद योग्य नहीं है, इनमें किसी प्रकार का वाद ही नहीं किया जा सकता। तो यहां पर आंसर बी बिल्कुल क्या होगा, राइट होगा।
देखते हैं अगला क्वेश्चन, सांसदों के वेतन का निर्णय कौन करता है? सांसद जो होते हैं उनके वेतन भत्तों का निर्णय कौन करता है? तो दोस्तों याद रखना, इसके वेतन भत्तों का निर्णय किसके द्वारा किया जाता है? संसद के द्वारा किया जाता है। ये कौन करती है? ये संसद के द्वारा दोस्तों किया जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन, डायमंड रिंग की घटना होती है। डायमंड रिंग की घटना दोस्तों कब होती है? तो डायमंड रिंग की घटना सूर्य ग्रहण के दिन होती है। जब दोस्तों पूर्ण रूप से सूर्य ग्रहण होता है तो उसका बाहरी जो किनारा है वो प्रकाशमान दिखाई देता है। ये उसका बाहर का जो भाग है वो सोने की तरह चमकता हुआ, डायमंड की तरह चमकता हुआ हमें दिखाई देता है और हमें ऐसा लगता है मानो यह कोई डायमंड रिंग है। तो ये घटना किस दिन होती है? ये घटना सूर्य ग्रहण के दिन होती है। और जैसे आपने 2020 में ऐसा एक पूर्ण, पूर्ण सूर्य ग्रहण भारत में देखा था और उस दिन डायमंड रिंग की घटना हुई थी। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, सौर मंडल का सबसे कम घनत्व वाला ग्रह कौन सा है? दोस्तों अगर आप army GD technical clerk tradesman की तैयारी कर रहे हैं तो शत प्रतिशत मान लें कि एक क्वेश्चन सौर मंडल से 100% पूछा जाता है। और सौर मंडल के अधिकतम जो 8 ग्रह हैं उन 8 ग्रहों के जितने क्वेश्चन बनते हैं उनको आप याद कर लें, क्योंकि ये क्वेश्चन आपका सिलेक्शन करवा सकता है, क्योंकि यहां से क्वेश्चन 100% पूछा जाता है, तो इसलिए निश्चित रहें। तो दोस्तों सौर मंडल का सबसे कम घनत्व वाला ग्रह है वो कौन सा है? शनि ग्रह है, जो सौर मंडल का सबसे कम घनत्व का ग्रह है माना जाता है। दोस्तों सौ-, सौर मंडल का जो शनि ग्रह है, ये शनि, इस शनि के चारों ओर वलय भी हैं। ये भी दोस्तों आपको याद रखना है। अगर आपसे पूछा जाए कि इनमें से कौन सा ग्रह है जिसके चारों ओर वलय पाए जाते हैं तो वह कौन सा है? शनि ग्रह जिसके चारों ओर वलय पाए जाते हैं। वैसे दोस्तों सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है बृहस्पति, लेकिन दूसरा ग्रह आपसे पूछा जाए कि सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है तो वह भी कौन सा है? शनि को ही माना जाता है। दोस्तों सूर्य से सबसे ज्यादा दूरी पर कौन सा ग्रह स्थित है? वरुण ग्रह सूर्य से सबसे ज्यादा दूरी पर है और इसका परिक्रमण काल भी सबसे ज्यादा है। मतलब सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने में सबसे ज्यादा जो समय है वो किसको लगता है? वो दोस्तों वरुण ग्रह को ही लगता है। इसलिए सौर मंडल का यह सबसे दूरी पर स्थित ग्रह है और शनि जो है वो सबसे कम घनत्व वाला ग्रह माना जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? कि इनमें से कौन सा युग्म है जो दोस्तों सही नहीं है? तो देखिए मदुरई क्या तमिलनाडु में स्थित है, झांसी क्या मध्य प्रदेश में स्थित है, हरिद्वार क्या उत्तराखंड में स्थित है, अलवर क्या Rajasthan में स्थित है। तो दोस्तों आप निश्चित रहें, देखिए आपके सामने है झांसी जो है वो मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है। दोस्तों झांसी जो है ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। कहां पर स्थित है? उत्तर प्रदेश में। अगर आप इंडिया का मैप देखते हैं तो दोस्तों झांसी इस तरह से मध्य प्रदेश वाले भाग की तरफ ही निकला हुआ है।
जिसके तीन और मध्य प्रदेश फैला है, लेकिन उसके बीच में यहां पर स्थित झांसी जो है वो कहां पर स्थित है? ये उत्तर प्रदेश राज्य में आता है। बहुत बार विवाद का विषय भी रहता है, बच्चे पूछते हैं कि सर झांसी कहां पर है, तो आप खुद मैप में देख सकते हैं झांसी जो है वो मध्य प्रदेश में नहीं है, झांसी कहां पर है? उत्तर प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज हमें कमेंट करके बताएं कि हम किस प्रकार का सुधार करें। ये क्वेश्चन और पढ़ाने का तरीका आपको कैसा लगा मुझे आप जरूर जरूर से जरूर कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करेंगे। और दीजिए यहाँ पर क्वेश्चन का आंसर। साथ ही अगर आप पहली बार आ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि जब भी वीडियो डाला जाए आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। देखिए, नर्मदा और तापी नदियों के मध्य स्थित है। दोस्तों इस तरह से आप भारत का मानचित्र अगर आप देखते हैं तो उसमें एक भाग से होकर बहती है नर्मदा नदी, दूसरे भाग से तापी नदी, लेकिन इन दोनों नदियों के बीच में दोस्तों एक यहां पर पर्वत श्रेणी स्थित है और इस पर्वत श्रेणी का नाम क्या है यही पूछा गया है कि इनमें से कौन सी है। तो दोस्तों वह सतपुड़ा पर्वत श्रेणी है। नर्मदा और तापी के बीच में जो पर्वत श्रेणी है उस पर्वत श्रेणी का नाम क्या है? सतपुड़ा पर्वत श्रेणी है। तो इनके बीच में दोस्तों यह सतपुड़ा पर्वत श्रेणी है। उत्तर में नर्मदा बहती है और दक्षिण में कौन सी बहती है? तापी नदी प्रवाहित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शहर गंगा नदी के तट पर स्थित नहीं है? दोस्तों गंगा नदी के किनारे इनमें से कौन स्थित नहीं है? तो दोस्तों दिल्ली जो है वो गंगा नदी के किनारे स्थित नहीं है, क्योंकि आपको पता होगा दिल्ली जो है वो कौन सी नदी के किनारे स्थित है? दोस्तों यह यमुना नदी के किनारे स्थित है। कौन सी नदी किनारे है? यह यमुना नदी के किनारे स्थित है। बाकी कानपुर उत्तर प्रदेश, पटना बिहार की राजधानी और वाराणसी उत्तर प्रदेश, इस तरह से हरिद्वार है, इलाहाबाद है, ये सभी जो शहर हैं वो गंगा नदी के किनारे ही अवस्थित है। जैसे कानपुर, पटना, वाराणसी, इसी प्रकार से हरिद्वार जो है वो भी गंगा नदी के किनारे स्थित है। और इलाहाबाद जो है जहां पर यमुना आकर मिलती है वह भी किस नदी के किनारे स्थित है? गंगा नदी के किनारे स्थित है। दोस्तों गंगा नदी ही नहीं, देश में जितनी भी नदियां प्रवाहित होती हैं उनके किनारे कौन-कौन से शहर बसे हुए हैं वो भी आप याद कर लें, क्योंकि यहां से भी लगभग 90% क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, लानौर झील किस राज्य में स्थित है? लानौर झील दोस्तों कौन से राज्य में स्थित है? तो ये महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। याद रखना दोस्तों, इसको एक ज्वालामुखी झील के रूप में भी जाना जाता है, ये बात भी आपको यहां पर याद रखना है। जैसे ओडिशा है, यहां पर भी एक प्रसिद्ध झील स्थित है। दोस्तों आपको पता होगा कि भारत की एक बड़ी झील है जिसका नाम है चिल्का झील, खारे पानी की झील है। चिल्का झील कहां पर स्थित है? ओडिशा में। और लानौर झील है वो कहां पर स्थित है? महाराष्ट्र में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, काकरापारा परियोजना किस नदी से संबंधित है? काकरापारा परियोजना दोस्तों कहां पर स्थित है? सबसे पहले आपको याद रखना है काकरापारा परियोजना भारत के गुजरात राज्य में स्थित है। ये कौन सी नदी पर स्थित है? तो दोस्तों ये भी आपको याद रखना है, ये ताप्ती नदी पर स्थित है काकरापारा। और दोस्तों ताप्ती नदी पर है, साथ ही काकरापारा जो है यह एक आणविक ऊर्जा का केंद्र भी है। और आणविक ऊर्जा का केंद्र आपसे पूछा जाए कि काकरापारा आणविक ऊर्जा का केंद्र कहाँ पर? तो ये भी तो गुजरात में स्थित है। इसी प्रकार से आणविक ऊर्जा के केंद्र नरोरा जो है ये कहाँ पर स्थित है? ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। इसी प्रकार से भारत का पहला परमाणु ऊर्जा का केंद्र तारापुर, तारापुर दोस्तों कहाँ पर स्थित है? ये महाराष्ट्र में स्थित है। इसी प्रकार से दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए कैगा कहाँ पर स्थित है, तो कैगा भी एक परमाणु ऊर्जा का केंद्र है और ये कैगा कहाँ पर स्थित है? ये कर्नाटक में स्थित है। इसी प्रकार दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए रावत भाटा, क्या पूछा जाए कि रावत भाटा कहां पर स्थित है, तो रावत भाटा भी परमाणु ऊर्जा का केंद्र है, भारत का दूसरा परमाणु ऊर्जा का केंद्र है और ये Rajasthan में स्थित है। कहां पर स्थित है? ये Rajasthan में स्थित है। देखते हैं अगला क्वेश्चन, भारत में किस उद्योग में सर्वाधिक लोग कार्यरत हैं? मतलब सर्वाधिक रोजगार देने वाला उद्योग निम्न में से कौन सा है? लोहा इस्पात, सूती वस्त्र, चीनी उद्योग और सीमेंट उद्योग। दोस्तों भारत में सबसे ज्यादा रोजगार उपलब्ध करवाने वाला उद्योग कौन सा है? सूती वस्त्र उद्योग है जो सबसे ज्यादा रोजगार उपलब्ध करवाता है। याद रखना इसको, सूती वस्त्र उद्योग की कई चरणों में इसका कार्य होता है, रुई बनाने, गांठें बनाने, धागा बनाने, वस्त्र बनाने, उसके बाद में इसके अलग-अलग परिधान बनाने के चरणों में काम होता है। तो कई प्रकार के चरणों में काम होता है, इसलिए सबसे ज्यादा रोजगार उपलब्ध कराता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलेस्ट्रोल है। दोस्तों अब क्वेश्चन स्टार्ट हो चुके हैं साइंस के और आपको यहां पर साइंस के बहुत ही शानदार शानदार क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो कोलेस्ट्रोल क्या है? जंतु वसा में उपस्थित एक वसीय अल्कोहल है कौन? कोलेस्ट्रॉल। बहुत ही शानदार और एक अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, साइंस के क्वेश्चन तो बहुत ही शानदार यहां पर किए गए हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन आयोडीन का सर्वोत्तम स्रोत है? आयोडीन जो है वो सबसे ज्यादा इसमें से अच्छा कहां प्राप्त होगा? तो दोस्तों इनमें आयोडीन सबसे ज्यादा जो है वो होता है शैवाल में। ये शैवाल इस तरह से लिखा हुआ होता है, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया लिखने में, शैवाल यूं लिखे हुए होते हैं, शब्द यूं लिखा हुआ होता है, तो शैवाल जो है वो आयोडीन का सर्वोत्तम स्रोत माना जाता है। अगला क्वेश्चन, भोजन का अनिवार्य अवयव क्या है? कि भोजन का अनिवार्य अवयव दोस्तों क्या हो सकता है? तो कार्बोहाइड्रेट जो होता है ये भोजन का एक अनिवार्य अवयव के रूप में जाना जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन, पिट्यूटरी ग्रंथि है वो कहां पर स्थित होती है? तो दोस्तों पिट्यूटरी जो ग्रंथि होती है वो मनुष्य के मस्तिष्क में स्थित होती है। कहां पर स्थित होती है? उसके मस्तिष्क में स्थित होती है। और दोस्तों आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो दोस्तों लार में जो है वो टायलिन एंजाइम पाया जाता है। किस प्रकार का एंजाइम होता है? टायलिन प्रकार का एंजाइम पाया जाता है। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और साथ ही आप अपने दोस्तों को इस वीडियो को शेयर करेंगे, लाइक करेंगे और आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे कि ये क्लास और क्वेश्चन आपको कैसा लगे। दोस्तों अगर आप इसी प्रकार के और भी क्वेश्चन पढ़ना चाहते हैं तो प्लीज आप हमारी प्लेलिस्ट से पढ़ सकते हैं। आपको वहां पर इंडिया जी के, वर्ल्ड जी के, जनरल साइंस के क्वेश्चन बहुत मिलेंगे और उसी के साथ आर्मी जीडी, टेक्निकल, ट्रेडमैन, क्लर्क में पूछे गए पहले हूबहू पेपर, ओरिजिनल जो पेपर, उन्हीं की पीडीएफ मैंने भी यहाँ पढ़ाई है, बड़ी व्याख्या सहित वहां पर पढ़ाए। एक बार आप देखकर निर्णय करें कि चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। दोस्तों आज का सिर्फ इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू। जय हिंद, वंदे मातरम।